अब चलिए हम गुरुत्वीय विभव और दूरी के बीच में संबंध बनाते हुए एक ग्राफ प्लॉट करते हैं। हम x अक्ष में दूरी लेंगे, जिसे हम r से दर्शा रहे हैं, और y अक्ष में विभव लेंगे। या हम y अक्ष में विभव के दोनों मानों को प्लॉट कर रहे हैं, धनात्मक और ऋणात्मक। अब इसका हम ग्राफ बनाएँगे तो ग्राफ किस प्रकार दिखेगा? हम जानते हैं कि विभव ये ऋणात्मक राशि होती है और अनंत में जाने से इसका मान ज़ीरो हो जाता है। तो जब एक ग्राफ बनाएँगे तो कुछ इस प्रकार बनेगा। हम वाई अक्ष में ऋणात्मक विभव के मान को लेते हुए ग्राफ प्लॉट करेंगे और दूरी के साथ इसका संबंध व्युत्क्रम क्रमानुपाती का था, इसलिए ग्राफ कुछ दिखने में ऐसा होगा और यह मान कहीं अनंत पे जाकर शून्य होगा। इसलिए हम देखेंगे कि ये जो ग्राफ है इस एक्स अक्ष को टच नहीं कर रहा है, क्योंकि अगर अनंत पे जाकर शून्य होगा तो ये अनंत बहुत इस दूर पर होगा और इस ग्राफ में प्लॉट नहीं किया जा सकता। तो इस प्रकार हम विभव और दूरी के बीच में ग्राफ भी प्लॉट कर सकते हैं। अभी हमने जो विभव के बारे में चर्चा करी, इस कॉन्सेप्ट को समझने का प्रयास किया, इस कॉन्सेप्ट को और अच्छे से समझने के लिए चलो इस पर हम आधारित एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन बनाते हैं।
अनंत के सापेक्ष पृथ्वी तल पर गुरुत्वीय विभव की गणना कीजिए। बच्चों, इस प्रश्न में हमें गुरुत्वीय विभव की गणना करना है और सूत्र अनुसार विभव बराबर होता है minus G M upon R. बच्चों, इस प्रश्न में कहीं पर भी पृथ्वी का द्रव्यमान और त्रिज्या नहीं दी गई है और मैंने आपको पहले भी बताया है कि इस मान को हमेशा हमें याद रखना है ताकि हम आंकिक प्रश्न को सॉल्व कर सकें। तो बच्चों, पृथ्वी का द्रव्यमान होता है 5.98 point nine eight into ten to the power twenty four K G. पृथ्वी की त्रिज्या होती है 6.38 point three eight into ten to the power six metre और जी का मान यानी कि सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक होता है 6.67 point six seven into ten to the power minus eleven newton metre square प्रति के जी स्क्वायर। अब ये सारा मान हमें सूत्र में रखेंगे और हल करेंगे। हल करने पर हमें मिलेगा minus six point two five into ten to the power seven joule प्रति के जी।
इस न्यूमेरिकल क्वेश्चन के साथ बच्चों अब हम गुरुत्वीय विभव और गुरुत्वीय क्षेत्र की तीव्रता में संबंध स्थापित करते हैं। बच्चों, गुरुत्वीय क्षेत्र की तीव्रता को हम आई से दर्शाते हैं और गुरुत्वीय विभव को हम वी से। और ये देखा गया है कि गुरुत्वीय क्षेत्र की तीव्रता आई बराबर होती है minus D V upon D R, जहाँ आर दूरी है और हमने यहाँ पे लिखा D V upon D R.
dV upon D R इस राशि को हम कहते हैं विभव प्रवणता, यानी कि पोटेंशियल ग्रेडियंट। और मोर स्पेसिफिकली हम कहें तो ये गुरुत्वीय विभव प्रवणता है और इंग्लिश में हम इसे कहते हैं ग्रेविटेशनल पोटेंशियल ग्रेडियंट। यहाँ पर ये ऋणात्मक चिन्ह है। ऋणात्मक चिन्ह यह बताता है कि जब हम, अ, गुरुत्वीय क्षेत्र में किसी द्रव्यमान को लाते हैं तो इस गुरुत्वीय क्षेत्र के द्वारा अपने आप ही उस द्रव्यमान पर आकर्षण बल कार्य करता है, वो अपने आप ही उस बिंदु तक, उस गुरुत्वीय क्षेत्र के किसी बिंदु तक आ जाता है। इसीलिए यहाँ पर हमने ऋणात्मक चिन्ह लिखा है, क्योंकि यहाँ कार्य गुरुत्वीय बल के द्वारा किया जा रहा है। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि गुरुत्वीय क्षेत्र की तीव्रता गुरुत्वीय विभव प्रवणता के ऋणात्मक मान के बराबर होती है। अब आओ बच्चों, हम गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा के बारे में चर्चा करते हैं, जिसे हम ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी कहते हैं। पोटेंशियल एनर्जी यानी कि ऐसी ऊर्जा जो किसी वस्तु में उसकी स्थिति के कारण होगी। यहाँ पर हम शब्द इस्तेमाल कर रहे हैं गुरुत्वीय पोटेंशियल एनर्जी। किसी भी पिंड को यदि हम किसी दूसरे पिंड के गुरुत्वाकर्षण बल के अंदर रखते हैं, यानी उसके गुरुत्वीय क्षेत्र के अंदर रखते हैं, तब उसमें गुरुत्वाकर्षण बल कार्य करता है। पहला वाला पिंड दूसरे वाले पिंड को आकर्षित करता है, साथ साथ दूसरा वाला पिंड पहले वाले पिंड को आकर्षित करता है। जब इन पिंडों को एक दूसरे से दूर ले जाया जाए, मतलब उनके गुरुत्वीय क्षेत्र से बाहर किया जाए, तो जब तक वो गुरुत्वीय क्षेत्र के अंदर है तब तक वो एक दूसरे पर आकर्षण बल लगा रहे हैं। लेकिन जैसे जैसे गुरुत्वीय क्षेत्र के बाहर जाते जाएंगे तो इसमें गुरुत्वाकर्षण बल का मान घटते जाएगा। और हमने ये भी पाया कि जब हम किसी पिंड के गुरुत्वीय क्षेत्र से बाहर दूसरे पिंड को ले जाएंगे तो उसके गुरुत्वाकर्षण बल के विरुद्ध कार्य करना होगा, क्योंकि गुरुत्वाकर्षण बल के कारण वो पिंड उसको अपनी ओर खींच रहा है और जब हम उसको दूर ले जा रहे हैं तो हमें उस गुरुत्वाकर्षण बल के विरुद्ध कार्य करना पड़ रहा है। लेकिन यदि किसी पिंड को गुरुत्वीय क्षेत्र के अंदर लाया जाएगा तो वो गुरुत्वाकर्षण बल अपने आप ही कार्य करेगा, चाहे स्थिति जो भी हो, चाहे पिंड दूर जा रहा हो या पास आ रहा हो, दोनों स्थिति में गुरुत्वाकर्षण बल के द्वारा कार्य हो रहा है। कभी गुरुत्वाकर्षण बल के विरुद्ध कार्य हो रहा है, कभी गुरुत्वाकर्षण बल के कारण कार्य हो रहा है। और यह गुरुत्वाकर्षण बल से जो कार्य हो रहा है वह उस पिंड में गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा के रूप में संचित हो जाता है और इसे ही हम उस पिंड की गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा के नाम से जानते हैं, ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी। अब बच्चों, इस ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी का अब हम व्यंजक ज्ञात करेंगे।
बच्चों, ये सारे टर्म्स सुनने में एक जैसे ही लगते हैं और जब हमको डेरिवेशन आता है एग्जाम में तो हम कंफ्यूज भी हो जाते हैं और इस क्वेश्चन का डेरिवेशन उठा के दूसरे क्वेश्चन में लिख देते हैं या फिर आधा डेरिवेशन करते हैं और कुछ स्टेप्स दूसरे वाले डेरिवेशन के लिख देते हैं। तो यहाँ पर हमको कंफ्यूज होने की आवश्यकता नहीं है। यहाँ पर हम स्टेप बाय स्टेप्स डाउट को क्लियर करते जाएंगे। हमने पहले बात की थी गुरुत्वीय विभव की। गुरुत्वीय विभव में भी हमने कहा था कि पिंड को अनंत से लेकर उस बिंदु तक लाने में किया गया कार्य, लेकिन जब हम गुरुत्वीय विभव की बात करते हैं तब हम अनंत से एकांक द्रव्यमान के पिंड को लाते हैं, क्योंकि वो परीक्षण पिंड है और हम किसी गुरुत्वीय क्षेत्र के किसी बिंदु पर विभव ज्ञात करने वाले हैं। तो हम परीक्षण करने के लिए अनंत से एकांक द्रव्यमान के पिंड को लाते हैं। इसलिए जब गुरुत्वीय विभव की बात होगी तो वहाँ पे स्मॉल एम का मान हमेशा वन रहेगा, मतलब जिस पिंड को लाकर टेस्ट किया जा रहा है उसका द्रव्यमान हमेशा इकाई रहेगा। लेकिन जब हम स्थितिज ऊर्जा की बात करेंगे तो स्थितिज ऊर्जा तो किसी भी पिंड में संचित हो सकती है, तो ज़रूरी नहीं कि उस पिंड का द्रव्यमान इकाई हो। इसलिए जब हम गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा की बात करेंगे तो जो पिंड हम ला रहे हैं जिसमें स्थितिज ऊर्जा संचित हो रही है उसका एक निश्चित द्रव्यमान लेंगे और उसे हम m से प्रदर्शित करेंगे। यह द्रव्यमान भले एक हो सकता है, लेकिन फिलहाल हम यहाँ पर उसे एक से प्रदर्शित नहीं करेंगे, इसे हम स्मॉल लेटर m से प्रदर्शित करेंगे। और इसीलिए जब इसका आप व्यंजक ज्ञात करोगे तो ये व्यंजक गुरुत्वीय विभव के व्यंजक से मिलता जुलता होगा, पर यहाँ पे थोड़ा सा फर्क होगा। तो आइए देखते हैं वो फर्क क्या है। पहले हम लोग पूरा स्टेप्स डिराइव कर लेते हैं और उसके बाद देखेंगे कि गुरुत्वीय विभव और गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा के व्यंजक में, सूत्र में क्या फर्क है। यहाँ पर भी हम एक पिंड ले रहे हैं जिसकी गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा हमें ज्ञात करनी है। फिलहाल हम जिसका गुरुत्वीय क्षेत्र ले रहे हैं उस पिंड को हम पृथ्वी ले रहे हैं, क्योंकि हम पृथ्वी के सापेक्ष किसी भी वस्तु की गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा ज्ञात करते हैं। यदि पृथ्वी के गुरुत्वीय क्षेत्र के अंदर कोई पिंड रखा होगा, मतलब उस पिंड को लाने में कुछ ना कुछ कार्य किया होगा, या तो गुरुत्वाकर्षण बल के विरुद्ध किया गया होगा या गुरुत्वाकर्षण बल के द्वारा कार्य किया गया होगा, तो यह कार्य ही उस पिंड में स्थितिज ऊर्जा के रूप में संचित होगी। तो यहाँ इस डेरिवेशन में हम किसी पिंड की स्थितिज ऊर्जा पृथ्वी के सापेक्ष देखते हैं। मान लीजिए ये पृथ्वी है जिसकी त्रिज्या r है और इसका द्रव्यमान m है। मान लीजिए एक पिंड है जिसका द्रव्यमान m है और इसे हमें A बिंदु पर रखना है और A बिंदु पर इसकी स्थितिज ऊर्जा कितनी होगी ये हमको इस डेरिवेशन के द्वारा ज्ञात करना है। तो हम यहाँ पर फिर से डेरिवेशन को A बिंदु के लिए डायरेक्ट ज्ञात नहीं करेंगे, क्योंकि इस पिंड को अनंत से लेकर इस A बिंदु तक लाने में जो कार्य किया गया होगा, ये कार्य होगा, वही इस पिंड में स्थितिज ऊर्जा के रूप में संचित होगा। तो अनंत से लेकर हम डायरेक्ट यहाँ पर कैलकुलेशन नहीं कर सकते, इसलिए हम पहले छोटे से विस्थापन के लिए कार्य को कैलकुलेट करेंगे और उसके बाद हमारे पास मैथमेटिकल टूल्स हैं, हम यहाँ पर समाकलन का सहारा लेंगे और समाकलन की सहायता से हम इस डेरिवेशन को आगे बढ़ाएंगे। तो मान लीजिए यहाँ पर ये जो ए बिंदु पर पिंड आ, की जो स्थितिज ऊर्जा ज्ञात करनी है, ये पृथ्वी के केंद्र से स्मॉल are दूरी पर है। अब यहीं पर हम एक और डिस्टेंस लेते हैं, एक और बिंदु लेते हैं P, जो कि इस केंद्र से x दूरी पर है। और यहाँ पर हम देखें कि P से अल्प दूरी dx पर हमने एक और बिंदु लिया है जिसे हम Q से दर्शा रहे हैं। तो पहले हम देखेंगे कि पृथ्वी के इस गुरुत्वीय क्षेत्र के अंदर इस P से Q बिंदु तक इस पिंड को लाने में कितना कार्य होगा और उसके बाद फिर हम देखेंगे कि अनंत से लेकर A बिंदु तक लाने में कितना कार्य होगा और इसके अनुसार हम गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा की गणना करेंगे। तो जो m द्रव्यमान का पिंड इस P बिंदु पर रखा गया है, इस पर इस पृथ्वी के द्वारा गुरुत्वाकर्षण बल कार्य करेगा और न्यूटन के सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियम के अनुसार ये बल होगा F बराबर G M M upon X square, क्योंकि इनके बीच की दूरी x है। अब P से लेकर Q बिंदु तक इस पिंड को लाने में कितना कार्य करना पड़ेगा, तो कार्य का सूत्र देखते हैं। कार्य बराबर होता है बल इंटू विस्थापन। यहाँ विस्थापन हमने अल्प लिया है, dx लिया है, तो कार्य भी हम अल्प लेंगे, तो ये हो जाएगा dw बराबर F into D X. F यहाँ पे गुरुत्वाकर्षण बल है क्योंकि इसी के कारण ही कार्य हो रहा है, तो हम लिखेंगे dw बराबर G M M upon X square into D X. ये कार्य था पिंड को P से लेकर Q दूरी तक लाने में इस गुरुत्वाकर्षण बल के द्वारा। अब स्थितिज ऊर्जा ज्ञात करनी है। परिभाषा के अनुसार किसी भी पिंड की स्थितिज ऊर्जा वह किया गया कार्य है जो इस पिंड को अनंत से लेके गुरुत्वीय क्षेत्र के किसी बिंदु तक लाने में किया जाता है। तो अब हम यहाँ पर समाकलन का इस्तेमाल करेंगे। अब पिंड को अनंत से लेकर ए बिंदु तक लाने में किए गए कुल कार्य की गणना करते हैं। तो हम समाकलन करेंगे इस अल्प कार्य का, तो W बराबर हो जाएगा समाकलन, लिमिट लगाएंगे अनंत से लेकर R, क्योंकि पिंड हम इमेजिन कर रहे हैं अनंत दूरी पर है और वहाँ से कहाँ तक आया, इस पृथ्वी के केंद्र से हम देखें तो ये R दूरी पर स्थित है, तो लिमिट लगाएंगे अनंत से लेकर R, फिर लिखेंगे G M M upon X square D X.
अब इस समाकलन में जो भी नियत राशि है उसको बाहर कर देते हैं। G ग्रेविटेशनल कांस्टेंट है, m पृथ्वी का द्रव्यमान है वो भी नियत रहेगा, और स्मॉल m यानी कि किसी पिंड का द्रव्यमान वो भी नियत रहेगा, उसको हम बाहर कर देते हैं। तो समाकलन के अंदर बचेगा, समाकलन लिमिट लगाएंगे अनंत से लेकर r one upon x square d x, और पहले भी हम इसका समाकलन कर चुके हैं। ये वन अपॉन एक्स स्क्वायर को हम लिख सकते हैं एक्स पावर में माइनस टू, और इसको हम समाकलन का फॉर्मूला लगाएंगे। समाकलन x power n d x बराबर होता है x power n plus one upon n plus one. तो n के स्थान पर हमको माइनस टू लिखना है, तो ये हो जाएगा x power minus two plus one upon minus two plus one, और लिख सकते हैं x power minus one upon minus one, और माइनस हम जैसे कि डिनोमिनेटर में नहीं लिखते हैं तो माइनस ऊपर ले जाएंगे, और पावर में माइनस वन को हटाने के लिए हम इसका व्युत्क्रम ले लेंगे, तो ये जगह माइनस वन अपॉन एक्स। बच्चों यहाँ पर मैंने ये सारे स्टेप्स आपको पहले भी बताए थे, अभी दोबारा मैंने एक बार और बताया ताकि हम जब इसको डिराइव कर रहे हैं स्थितिज ऊर्जा के लिए तो कोई कंफ्यूजन ना हो। लेकिन जब ऐसा ही बार बार डेरिवेशन में रिपीटेशन होता है तो आप डायरेक्ट भी लिख सकते हैं। यहाँ पे वन अपॉन एक्स स्क्वायर का समाकलन आप direct minus one upon x लिख सकते हैं। यहाँ पर सिर्फ स्टेप्स को क्लियर करने के लिए डेरिवेशन को मैंने आपको दोबारा बताया था। अब यहाँ पर हम आ, मान रख देते हैं तो W बराबर हो जाएगा जी एम एम ब्रैकेट के अंदर माइनस वन अपॉन एक्स। अब इसकी लिमिट लगी है इन्फिनिटी से लेकर आर। अब लिमिट हटाने के लिए हम क्या करते हैं, upper limit minus lower limit. तो यहाँ पर हम सबसे पहले इस माइनस साइन को बाहर कर देते हैं ताकि माइनस प्लस का कोई मिस्टेक ना हो। तो W बराबर होगा माइनस जी एम एम। अब अपर लिमिट लिखेंगे जो कि आर है, तो एक्स के स्थान पर हम पहले आर लिखेंगे, फिर x के स्थान पर हम अनंत लिखेंगे, तो ये हो जाएगा minus G M M one upon R minus one upon infinity. अब वन अपॉन इन्फिनिटी ये ज़ीरो होता है, तो हमारे पास किया गया कार्य का फॉर्मूला होगा W बराबर minus G M M upon R. और ये जो कार्य है इस गुरुत्वाकर्षण बल के द्वारा किया गया कार्य, यही इस पिंड के इस पिंड में गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा के रूप में संचित हो जाता है। और इसीलिए अब हम W के स्थान पर U लिखेंगे जो कि गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा को दर्शाता है। तो गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा का फॉर्मूला होगा U equal to minus G M M upon R. अब गुरुत्वीय विभव के फॉर्मूले से इसे कंपेयर करते हैं हम। गुरुत्वीय विभव बराबर था V equal to minus G M upon R. तो इन दोनों में क्या फ़र्क है? वहाँ पे हमने एकांक द्रव्यमान लिया था इसलिए m बराबर हमने वन लिखा था, और यहाँ पर हमने पिंड का द्रव्यमान m लिया है और इसीलिए इस फॉर्मूले में m दिखाई दे रहा है। तो इसमें हम ये देख सकते हैं कि जो गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा होती है वो गुरुत्वीय विभव और पिंड के द्रव्यमान का गुणनफल होती है। और इसी सूत्र से हम विभिन्न परिस्थितियां भी देख सकते हैं, जैसे कि यदि हम r के मान को बढ़ाते जा रहे हैं, लगभग r बराबर इन्फिनिटी है, उस कंडीशन में हम देखें तो u बराबर minus G M M upon infinity हो जाएगा और किसी भी चीज़ को इन्फिनिटी से भाग देते हैं तो वो ज़ीरो होता है, तो यह मान ज़ीरो हो जाएगा। और यूँ कह सकते हैं कि अनंत पर गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा का मान शून्य होता है और यह मान गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा का अधिकतम मान होता है। अब पृथ्वी की सतह पर गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा देखते हैं। पृथ्वी की सतह पर मतलब ये पिंड की दूरी कितनी हो जाएगी, आर, क्योंकि जो भी दूरी है हम पृथ्वी के केंद्र से निकालते हैं, तो अगर इस पिंड को हम सतह पर रखेंगे तो इसकी केंद्र से दूरी इस पृथ्वी की त्रिज्या ही होगी। तो ये सूत्र हो जाएगा u बराबर minus G M M upon capital R. और यदि इस पिंड को हम पृथ्वी की सतह से h ऊंचाई पर रखते हैं और वहाँ इसकी गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा कैलकुलेट करें तो इसका सूत्र होगा u बराबर minus G M M upon, अब ये दूरी देखनी है केंद्र से, तो ये हो जाएगी पृथ्वी की त्रिज्या प्लस इसकी सतह से दूरी यानी कि h, तो हम लिखेंगे r plus h। और इसी पृथ्वी के गुरुत्वीय क्षेत्र में हम किसी दो बिंदुओं के बीच में यदि इस पिंड को ले जाते हैं तो इसमें गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा में परिवर्तन भी ज्ञात कर सकते हैं। मान लीजिए पिंड पहले इस पृथ्वी के केंद्र से आर वन दूरी पर था और इसे हमने पृथ्वी के केंद्र से are to दूरी पर पहुंचाया। अब आर वन दूरी पर इसकी गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा अलग होगी और are to दूरी पर इसकी गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा अलग होगी। अब इस प्रोसेस में मतलब पिंड को उसी क्षेत्र के अंदर ही एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा में क्या परिवर्तन हुआ, तो हम पहले दोनों बिंदुओं की गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा ज्ञात करते हैं। आर वन की गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा होगी minus G M M upon R one, जबकि are to दूरी की गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा होगी minus G M M upon R two. अब परिवर्तन निकालना है तो परिवर्तन कैसे निकाला जाता है, फाइनल माइनस इनिशियल पोजीशन। तो फाइनली are to पे था, और शुरुआत में आर वन में था, तो फाइनल माइनस इनिशियल करेंगे तो हम लिखेंगे minus G M M upon R two minus minus G M M upon R one. अब ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो ये हो जाएगा minus G M M upon R two plus G M M upon R one. और यहाँ से जी एम एम यदि कॉमन लूँ तो ये हो जाएगा डेल्टा यू, यानी कि गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा में परिवर्तन बराबर minus G M M bracket के अंदर वन अपॉन आर वन, क्योंकि ये one upon R one positive था इसलिए इसको हम पहले लिखेंगे, minus one upon R two. तो इस प्रकार इस सूत्र की सहायता से हम किसी भी दो बिंदुओं के बीच में गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा में परिवर्तन ज्ञात कर सकते हैं। अब बच्चों, गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा का सूत्र ज्ञात करने के बाद इसमें हमने परिवर्तन भी देखा, इसका सूत्र भी हमने ज्ञात किया। अब आप सोच रहे होंगे कि जब हम पोटेंशियल एनर्जी की बात करते थे, पोटेंशियल एनर्जी की चर्चा करते थे, उस समय हम कुछ अलग ही फॉर्मूला लिखते थे। यदि पृथ्वी की सतह से h ऊंचाई पर कोई वस्तु स्थित है तो उस समय हम उस वस्तु में संचित स्थितिज ऊर्जा का सूत्र लिखते हैं एम जी एच, जहां m वस्तु का द्रव्यमान होता है, g गुरुत्वीय त्वरण होता है और h पृथ्वी की सतह से ऊंचाई। फिर यहाँ पर भी हम वही बात कर रहे हैं कि पृथ्वी की सतह से h दूरी पर यदि हम किसी वस्तु को रखे हैं तो उसकी गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा क्या होगी। तो यहाँ हमको इस गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा का अलग ही रूप देखने को मिल रहा है। तो हम शायद कंफ्यूज हो रहे होंगे कि हमने जो पहले फॉर्मूला पढ़ा था ये कोई अलग स्थितिज ऊर्जा है, अभी इस ग्रेविटेशनल चैप्टर में पढ़ रहे हैं ये कोई अलग स्थितिज ऊर्जा है। तो नहीं बच्चों, ये दोनों स्थितिज ऊर्जा एक ही है। ये पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण बल के कारण ही उस वस्तु में संचित ऊर्जा है और इसे ही हम गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा के नाम से जानते हैं। लेकिन जो पहले हमने सूत्र देखा था वो इस सूत्र से अलग था। एक्चुअली बच्चों, होता यह है कि जब हम अलग-अलग परिस्थितियों में किसी भी कॉन्सेप्ट का अध्ययन करते हैं तो हो सकता है कि फॉर्मूले का रूप चेंज हो जाए, पर जो बेसिक कॉन्सेप्ट रहता है वो कभी भी चेंज नहीं होता। तो देखते हैं कि इस फॉर्मूले से हम पहले वाले फॉर्मूले को कैसे डिराइव कर सकते हैं। अब मान लीजिए कि कोई वस्तु पृथ्वी की सतह पर रखी गई है, यानी कि केंद्र से उसकी दूरी r होगी। अब इसको उठाकर हम ऊपर ले जा रहे हैं, अब केंद्र से इसकी दूरी होगी r plus H, मतलब अब पृथ्वी की सतह से वस्तु को हम h ऊंचाई पर ले गए और इस समय हम फॉर्मूला लिखते हैं गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा का mgh। तो अभी हम देखते हैं कि वही फॉर्मूला हमको प्राप्त होता है या नहीं। अब हमने गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा में वृद्धि का फॉर्मूला देखा था, ये होता है डेल्टा यू बराबर जी एम एम ब्रैकेट के अंदर one upon R one minus one upon R two, जहाँ आर वन पहली स्थिति है और are to इसकी फाइनल पोजीशन है, कितनी ऊंचाई पर ले गए वो स्थिति है। तो यहाँ पर मान रखते हैं हम लोग, तो ये हो जाएगा G M M one upon R, ये पहली स्थिति है, minus one upon R plus H, ये फाइनल पोजीशन थी, यानी कि पृथ्वी की सतह से एच ऊंचाई पर अब वस्तु रख दी गई है। अब इसको सिंप्लीफाई करते हैं तो ये हो जाएगा G M M, LCM लेंगे आर, आर प्लस एच, ऊपर होगा R plus H minus R, R और आर कैंसिल हो जाएगा, ऊपर बचेगा केवल एच। तो स्थितिज ऊर्जा में वृद्धि डेल्टा यू बराबर हो जाएगा जी एम एम ब्रैकेट के अंदर एच अपॉन आर ब्रैकेट के अंदर आर प्लस एच। अब यदि इस ब्रैकेट से जिसमें आर प्लस एच है उसमें से आर कॉमन निकालो तो पहले से टर्म में तो आर है तो वन बचेगा, दूसरे टर्म में आर नहीं है केवल एच है, तो हम लिखेंगे एच अपॉन आर और यहाँ आर और आर मिलके आर स्क्वायर हो जाएंगे। तो इस फॉर्मूले को सरल करके हम लिख सकते हैं G M M H upon R square bracket के अंदर one plus H upon R. अब यहाँ से हम देखें तो G M upon R square ये गुरुत्वीय त्वरण का फॉर्मूला है जिसे हम स्मॉल जी से रिप्रेजेंट करते हैं, तो इसके स्थान पर हम लिख देंगे स्मॉल जी और हमारे पास क्या बचेगा M H upon one plus H upon R. अब ये गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा में वृद्धि को दर्शाता है जब किसी वस्तु को हम पृथ्वी की सतह से एच ऊंचाई पर ले जा रहे हैं। अब हम पृथ्वी की सतह से किसी वस्तु को एच ऊंचाई पर ले जा रहे हैं तो यह ऊंचाई पृथ्वी की त्रिज्या से बहुत ही कम होगी क्योंकि पृथ्वी बहुत बड़ा है और हम उस वस्तु को किसी ऊंचाई पर ले जा रहे हैं। तो यहाँ पर हम देखें कि h का मान r के मान से बहुत कम होगा। यूँ कहें कि h के मान को हम r की तुलना में नगण्य मान सकते हैं और इस कंडीशन में h अपॉन are का मान एक के से बहुत कम होगा और इसकी इसलिए हम लोग एक की तुलना में इसको नेग्लेक्ट कर देंगे। तो हमारे पास क्या बचेगा, डेल्टा यू बराबर एम जी एच, यानी कि जब पृथ्वी की सतह से हम h ऊंचाई तक किसी वस्तु को ले गए वहाँ पर जो उसकी स्थितिज ऊर्जा थी या उसकी स्थितिज ऊर्जा में वृद्धि हुई, उसे हमने दर्शाया एम जी एच से। यानी कि अब वही हमारा पुराना वाला फॉर्मूला आ गया जो हम हमेशा स्थितिज ऊर्जा के लिए पढ़ते आए हैं। तो इस प्रकार आप देखें बच्चों कि अब कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए कि अभी इस चैप्टर में जो हम गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा का ये फॉर्मूला देख रहे थे, ये कुछ अलग सा फॉर्मूला है या कोई नया कॉन्सेप्ट है, ऐसा कुछ भी नहीं है। बस यहाँ पर हमने गुरुत्वाकर्षण, नियतांक, गुरुत्वीय त्वरण, इन सारे चीज़ों के आधार पर एक नया सूत्र लिख दिया था, पर इसका बेसिक कॉन्सेप्ट वही है। अब बच्चों हम इसी में एक स्पेशल केस लेते हैं जहाँ पर हम h बराबर r लेंगे, मतलब किसी भी पिंड को पृथ्वी की सतह से उसकी त्रिज्या के बराबर ऊंचाई में रखते हैं। क्योंकि पहले हमने जो ऊंचाई ली थी कि पृथ्वी की सतह से पिंड की, उसको हमने इतना कम लिया था कि उसको पृथ्वी की त्रिज्या की तुलना में नेग्लेक्ट कर दे रहे थे, पर अब हमने एक नोटिसेबल क्वांटिटी ली है, मतलब अब यहाँ पर हमने h बराबर r लिया है। इस स्थिति में गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा में वृद्धि का मान क्या होगा देखते हैं। आ, इस समीकरण से हम देखें तो डेल्टा U बराबर होगा M G H upon one plus H upon R. अब h बराबर आर लिखते हैं तो ऊपर भी हम h के स्थान पर आर लिख देंगे और नीचे भी h के स्थान पर आर लिखेंगे। आर अपॉन आर यानी कि वन हो जाएगा और इस प्रकार गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा में परिवर्तन डेल्टा यू बराबर हो जाएगा M G R upon two. बच्चों इस पार्ट में हमने ढेर सारे डेरिवेशंस किए, अलग-अलग कॉन्सेप्ट के डेरिवेशंस, लेकिन हमने देखा कि सारे डेरिवेशंस लगभग एक जैसे हैं और अधिकतर हम इन डेरिवेशंस में कंफ्यूज हो जाते हैं। तो बच्चों इन सारे डेरिवेशंस को आप आराम से लिख लिख कर प्रैक्टिस करिए और साथ ही हम डेरिवेशन के बाद जब किसी सूत्र को प्राप्त किए हैं उसके बाद इसमें बहुत सारी स्थिति देखे हैं, अगर इसका मान इतना होगा तो इसके सूत्र में क्या फ़र्क पड़ेगा, या अलग-अलग स्थिति लेकर हमने सूत्र को चेंज करने का प्रयास किया। ऐसा इसलिए क्योंकि इस पर आधारित बहुत सारे न्यूमेरिकल क्वेश्चंस आपको एग्जाम में भी देखने को मिलते हैं। तो जब अलग-अलग स्थिति के न्यूमेरिकल क्वेश्चन आए तो आपको वहाँ पर फिर से उन चीज़ों को डिराइव करने की ज़रूरत ना पड़े, आप डायरेक्ट फार्मूला लगाकर भी उन न्यूमेरिकल क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकें। इसलिए हमने यहाँ पर बहुत सारी स्थितियाँ डिस्कस की हैं। तो बच्चों आप एक-एक करके सारे डेरिवेशंस को स्टेप बाय स्टेप प्रैक्टिस करें और सारे फार्मूले को अपने दिमाग में रखने की कोशिश करें ताकि आप एग्जाम में अच्छा स्कोर कर सकें।
बच्चों, इस पाठ पर आधारित कुछ तथ्यात्मक प्रश्न भी पूछे जाते हैं।
जैसे कि यदि पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल अचानक समाप्त हो जाए तो क्या होगा? सोचिए बच्चों, यदि पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल अचानक समाप्त हो जाए तो क्या होगा? यहाँ पर गुरुत्वाकर्षण बल समाप्त हो रहा है, पर पृथ्वी की घूर्णी गति तो समाप्त नहीं हो रही है। और हम जानते हैं कि घूर्णी गति के कारण ही सभी द्रव्यमानों पर एक अपकेंद्र बल कार्य करता है, जो उसे पृथ्वी से दूर ले जाने का प्रयास करता है। गुरुत्वाकर्षण बल के कारण ही तो द्रव्यमान पृथ्वी के केंद्र की ओर आकर्षित है। तो जब पृथ्वी का गुरुत्वीय बल समाप्त हो जाएगा तो घूर्णन होने के कारण वस्तुएँ पृथ्वी की सतह से दूर अंतरिक्ष में जा गिरेंगी और जीवन असंभव हो जाएगा। अगला प्रश्न, स्वतंत्रता पूर्वक गिरती हुई कोई वस्तु ठीक ऊर्ध्वाधर ना गिरकर पूर्व की ओर क्यों विचलित हो जाती है? हम जानते हैं कि पृथ्वी अपने अक्ष पर पश्चिम से पूर्व की ओर घूमती है और पृथ्वी की इस गति के कारण गुरुत्वीय त्वरण की दिशा ठीक केंद्र की ओर नहीं होती, बल्कि थोड़ी सी पूर्व की ओर होती है। यही कारण है कि मुक्त रूप से गिरती हुई वस्तु थोड़ी सी पूर्व की ओर विचलित हो जाती है।